हेलो दोस्तों स्वागत है आपके अपने परिवार रवी टीचिन सेंटर में दोस्तों आज हम लोग मेत का 10 माध पून प्रिवेस येर कोशन सोल्प करने वाले आप लोग कोपी और पेन लेके बठिये दोसों कोशन का एंसर फहले आप लोग खुछ से सोल्प करने खुचिस किजिएगा उसके बाद ही मेरा सुल्प सन देखिएगा आइए आज के कलास श्टारट किया जयार देखिए पहला नमर कोशन क्या बोल रहा है देखिए तो पहला नमर कोशन बोला जारा है। परफ्टी गर्प को टेलिग्राव एक क loot की चैनल साथ किलोमीटर परति-घंते के चाल करते में कितने समय में Byम दोग फेलेश 열 पूछ रहा है आपको पूछ रहा है समय पूछ रहा है इससमय बराबर क्या हो जाएगा है पूरी बठीचाल कि Swedish संप lly Amanda . समय आप से समय पूछ रहा है तो समय बावर क्या जागा दूरी बट्य चाल चले देखिया है वह साथ मीटर लंबी एक रेल गाड़ी 36 किलो मिटर पर घंटा चाल से टिलीगर आपको एक खंबे को दूरी यहां क्या जागा एक खंबे को पार कर रहा है वह अपने आपको गाड चाल डिया हुए आपको 66 किलो मिटर पर घंटा तों आपको बता हैं है पिछले साथ बहुत लुक्त कुलो मीटर पर घंटा से आपको मीटर पर सकेंड में जाना हो तो क्या किजिएगा और मीटर पर सकेंड से किलो मीटर पर घंटा में जाना है तो उसमें क्या किजिए दोनों बताएं थे में ? कीलो मीटर पर स्केञ्ड वा जागा गांडा से भड़ा से छोटा आम जागा तो चोटका से गुना ई फा रटे अठारा से गुना कोई धिक्कत तो हम लगों 800 वा जाना तो बाला चोटका से गुना तो 36 यां पहाद थाएरा से गुना कीजिये गधा खिजये जाएगा थारा दूणा स्थिस कटेगा पंदूणा दस कितना जाएगा दस दस मीटर पर सकेंड दस मीटर पर सकेंड हो जागा चाल कितना आगे दस मीटर पर सकेंड समय पूछ रहा है समय एक समान लेते हैं दूरी कितना है मतलब एक खंबे पार करा मतलब अपने दूरी को पार करा साथ मीटर दूरी है साथ मीटर दूरी हो गया चाल कितना निकाले हैं आप चाल निकाले हैं तस मीटर पर सकेंड चाल कितना निकाले हैं दस मीटर पर सकेंड अब सकेंड नीचे आ जागा तो उसको उपर ही लेख दीजिए चुकि मीटर पर सकेंड उपर चल जाएगा अब चार नमर उप्षन हो जाएगा एंसर दिया हुआ है इसलिए आर हम लोग को दिया हुआ चाली है 36 किलो मीटर पर घंटा में तो किलो मीटर पर घंटा से मीटर पर सकेंड में जाने में क्या करना पड़ता है बढ़का च्छोटका च्छोटका से गुना 5-18 से गुना किजिए गा तो 36 को पाट अठारा से गुना किजिए कितना जाएगा दस मीटर पर सकेंड चाल आगे दखिए समय ब्रावर रहता है दूरी बटे चाल तो दूरी है अब एक पोल को पार कर रहा है मतलब खंबा को मतलब अपने आपको दूरी पार कर रहा है साट मीटर तो दूरी हो गया है साट मीटर चाल हो गया है दस मीटर पर सेकेंड तो सवाल भी कितना आ गया है छे सकेंड कितना आ गया समय छे सकेंड दूसरा नमर कोस्टन क्या बोला जा रहा है देखिए तो देखिए क्या दिया है वन बटे रूट थीरी वन बटे रूट थी सब गतबका आप मेंट्रीक से पड़ते आरें नाहीं ते कि को साइंज थे शाइन थीजर सबका मान याद ही नहीं रहेगा घु सब हाल बने कभी भी कभी नहीं बनेगा तो यह सब बच्चे वाला चीज है आप लोगी दिन नहीं जानते तो याद कर लिए पांस मीट लेगा आपको सब को याद करने सब कामान को साथ डिगरी कामान कितना होता वन बटेट टू सब इन दोनों को स्वल्व कर दीजिए नीची वाला सब के लिए क्या रूट थीरी रूट थ याद सब्सक्रान चीज जाना क्यों यह सकते लंजब नव चेसरा क्यों सब बूच्आ आपको सब बुच्छा किया पूश्ता एंगू इन को सब्सक्राइगर याद रखाने कंते सजिए ढ़या इंदर नंबर सकने सब कोम थे मृता हैं थीरे क्यों नूम्ड रहाला मिंगा एवा, x और y का अनुपाद दिया हुआ, x और y का अनुपाद कितना दिया हुआ, 4 अनुपाद 3 दिया हुआ, तो पुछा क्या जारा, x square minus y square का मान क्या होगा, इतना बराबर वार्ट, चलिए तिसरा नमर कोस्टन क्या था, x square plus y square बराबर 100 दिया हुआ, x और y का अनुपाद आप से पूछ रहा एक स्क्राइब माइनस ष्क्राइब वराबर वार्ट क्या होगा देखी एक सव य का तो अनुपाद दिया है चार अनुपाद तीन यहां तो है तो आखिर में जब एक सब्वाइब का अनुपाद दिया है तो इसका कोई गुनाज में ही इसका कोई गुनाज को ही ऍा आप इस तरह से कीजिए तो हंडेट ओएगा फिल इधी जिस एस एक आर आूफात आपको दें दिया है तो इसका क्वर म। भुनाज धिकरें लोग दो से गुणा करके देखते हैं ठीकए पहले यह बैठा होगा ठीक है तो देखिए चार को दो से गुना की जिए आठ हो जाएगा आप उसके बाद देखिए तीन को दो से गुना की जिए चे हो जाएगा आठ नपाद छे अब रखे देखते हैं यहां प्रखें तो आठ है एक से जिए में आठ रखें आठ का स्कुराइर कितना जागा आठ का स्कुराइर कितना जाएगा अपला छे का स्कुराइर जड़िया है समाखन की लिए क्या सम्तूश्ट हो गए तब मतलब क्या सम्झाए आठेर यौ 6 है यहां रख देजिए अंसर आजाएगा यहां फी एक स्कॉरर यह 6 पांच में तीन गिया दो पांच में तीन जाएगा दो ही नहां अठाइस आगिया एंसर अठाइस की सब्सक्राइब दो नंबर उप्शन हो जाएगा एंसर समझाया क्या इसका कोई गुना जी यहां पर बैठा होगा तो सारा जगा संतुष्ट हो गिया हम लोगे इसका माल कितना हो या अठाइस दो नंबर उप्शन हो जाएगा एंसर देदो चार नंबर कोशन क्या बोला जा रहा देखिए यदि एक आयत की परतियाग भुजा को बढ़ा दिया य किसी का भी भूजा बढ़ा दिया होगा है और अजह सवाल जब भी रहे आप लोगा सवसे बनाएं परgera को कसी ब summala क्रों नाते है वित पर अपने बाला या शिक्ता होंगा ऑंट चनल ब्लस अब बटे हंड़ेड यह होता है अब फर्मुला इसा सवाल जब भी आपको मिले कुछु बढ़ा है इसका च्छत पल में क्या बिर्दी होगा तो उसको एभी फर्मुलास बनाएगा एर भी दोनों को इहीं मैंना ठीक है 20पर्संब बिर्दी हो रहा है एक और ही इसंथ चालिस और चालिस पलस चालिस 46 डारेक्ट लिखते हैं च्वालिस परसेंट का बिर्दी हो जाएगा एक बार फिर से देखिए जब भी ऐसा सवाल रहे कि आयत के बुजा को बढ़ा दिया या तो छेतफ़ल में क्या बिर्दी हो या और भी कुछ सवाल रहे जो कंटिन्यू जो दो कंटिन्यू घटना जब रह है ठीक है एक पलस द फलस ब्लस एवीट हंडिड तो सबको अंदिया कीना जबुआ प्रसेंट आँब DSR किस अप्शन में है चारन नमरू अफ्शन हो जाया एंसर चार नमर कोशन हो पांचवा नमर कोशन सुल्फ करते हैं स्वक्षण कहाँ है बहाई चलिए पांचवा नमर घंट करें चली आगे देखते हैं जबकि सी फाइप ठोल दिया यहता है तो कितना समय ने जाएंगा प्रिता में नगे जू है सी सी यां खाली कर सकता है पाइप अब दी नोगा से साहल थी ट्रेंकिक किसे अब बाइप चोंगी कर सकता है जब किना मेंद निलीन तो रहा है जबकि 5 सी 10 मिनट में खाली कर सकता है ग्षॉ सुनिए या पाइप को एक बार खोल दिया गया तो टंक की कितना समय में भर जागे देखिए चलिए छे आड़ दस लिखिए सब का आप लिजिए कितना अच्छा खासा हो जागा इसका कितना हो जागा इंसर इसका 120 और यह आप आट पने अच्छाक हाट जागा दर यह सबसें काट रहा है कितना समय में काट सकते हैं ठीक है तो ट्रंक फबर में ना नहीं कितना समय में घाड़ जागा ना देखिये A और B वियोल खार गता ना होगा लेकिन C खाली कर रहा था था थो भार कितना आ रहा यह 22 मैं amount जांगना कितना ऊंगतैस बीस और पंदरा कितना प्ऐा 35 शाना कितना है शाकिके का यह से था बीद तो भी खाणीक कर रहा यहाए 25 मौ सब्सक्राइए 15 वहुअ कर रहा है यह थो छाली भी तो कर रहा है तो 35 दफाओ कर रहा है तो कितना भर्रा है मतलब 25 को ऐसार अिछह कर रहा है कितना है कितना विस भर हैं या निचे लिगते हैं । बहर कितना रहे हैं फाली से भाग यहांज पर निकनलें जाएiénशर निकल जाएगा तो अपस्तिय पंद्रा 115 हो जाएगा 5 बार में लगए यहाँ थाइस पंचे 115 हो जाएगा 120 से से सफ़ल कितना बचेगा 5 बचेगा बटे ताइस इतना यहाँ भागा करके देख लिजिए 120 को तइस से भागा किजिए कितना आजाएगा 5 पुर्णांग 5 बटे ताइस 5 5 बटे क्या बला जा रहा है देखिए तो दो वर्सों के लिए आठ परती सत परती वर्स की दर से एक सुरुपए पर चकप्रिदी व्याज और साधारन व्याज के बीच अंतर और तालिस रुपए है एक का मान ग्याद करें देखिए हम आपको ऐसा सवाल आपको हम सोट वीडियो मे मातर एक मिनिट के से चोटा का वीडियो होगा ऐसे सवाल उसमें बता है एक बीडियो में चक्रविडि ब्याज कर अंतर वह सवाल दे इसका सीम्पल सा फर्मूला होता है को सोट वीडियो में पढ़ाए है अंतर बराबर मुल्धन इंटू इंटू इतना ही लिखना है और तीन साल का दिया नाएगा तो सिल्प इसमें एड कर देते हैं अंतर बराबर मुल्धन इंटू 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 ब्राबर मुल्दान देखिए, यही तो निकानला है, मुल्दान निकानला, एक सग्याद के रहा, मुल्दान निकानला इंटू 10 बटे सो, 10 कितना आठ परसेंट, 8 बटे सो, और इंटू 8 बटे सो, दर 8 दिया हुआ है, तस इंपल से फर्मुला अंतर ले मुल्दान इंटू 10 मुल्ला नहीं पुछा जा रहा है चलिए अब काट कुट कीजिए कहां कहां से कटेगा 8 6 48 6 बार उपर उपर कट जाएगा ठीक है आप देखिए 4 दूनी 8 25 चो कटेगा फिर 2 से कटेगा 2 3 6 3 आगे आप तो कहीं नहीं कटेगा आप को नहीं कुछ नहीं निचे 1 16 ऐसे 25 सब उपर जाके गुणा कोना कुना हो जाएगा उपर निचे 30 его अर्टीन सब गुना हो जाएगा तो 75 यह 75 वहे तो सुननी का दुम्हे एकस कमाल कितना आ अगया 75,000, मुंधन कितना है, 75,000, किस अप्शन में, दो नमर उप्शन हो जाएगा साथ नमर को संस्व करते हैं साथ नमर को सन्थारन ब्याज की वह वार्षिक दर क्या है जिससे कोई राशी सोल्ल, कोई राशी सोल्ल, 2 वर्टे, 3 वर्ष सोला दुवर्टेतीन वर्ष में दो गूनी हो जातील है इतना वर्ष में दऊकुणी हो जाती है सिंपल सा फंब्लाइक साथान्ब्याइच का पी गुणा ड्ट गुणा टी बड्रे हंडड इाज का सिंपल सा आप धएक बू एतना वर्स में डोगुना होता है इसको सुल 99 40pek attachments इतना दिया पचास वैट याध आप समझेगा आपको जो लेने कमन आपको मुल्धन रासी जो लेने कमन लिजिए पांचो लिजिए गा तो इतना वर्स में कितना है तो फर्क नहीं पड़ने वाला है चो चलिए परसेंटेज पूछा क्या जा रहा है इतना वर्स में हो जाएंगे आप मुल्धन मुल्धन झतना किसी को भी रख दिजी एंसर से मिं आएगा जितना मतलब मुल्धर नी best है यह बढ़ रहा है 500 था यह यह हजार हो गिया 500 से 1000 होगिया है अन् dåumतल leaking सतना मुल्धर नी था 500 यह न बढ़ा भी आज यह isto सेची नबढ़ा भी आज 100't ? 100 था मुल्धन, तो 100 न बढ़ा भी आज़ा, आपको किसी को मानने का मन, मानलेजिए हम लोग 100 मानेगे, ठीक है, हम लोग 100 को भी मानने के चलागे, 200 हम लोग क्या माननेगे 100, तो 100 बढ़ा, आप 500 भी मान सकते हैं, बाद में तो कटी जाएगा, उपर उपर कड जाएगा, 500 मान कि जी, इबराबर बराबर तो इसे खतम हो गया, 50 दुनीशो, ठीक है, अब नीचे नेचे गुना किज़े, कुछ ने तो एक है, एक हो जाएगा, तीन दुना चे, एक स्वराबर कितने आजाएगा, एक स्वराबर आएगा, 6, rate कितने आजाएगा, दर आजाएगा, 6 सबसेकर करे मोल कोच जठाय कोश्च पराइज करेमुल सेलिंग přाइज करेमूल कहल stor करेमूल hurts ऐस से लिग अनुपाद 25 उत्ठात्व movies 15 पाइज डेला खाई औरन अरहाम से समझज गा पंदरो सीपी मतलब क्या कर रहे है मुल मतलब माल जितना में खर्दा में ओ BerlinAY कोई आदमि माल खरदा है 15 द्वें चल्था समझीएगा अब बाद कोुई दो और कम वस्तू खरदा अइस पंदर आप पंदर अठारा से Cathy कुटना tulis मतलब कितना का लाब हो रहा है तो कितना के लाब हो रहा है कितना पंदरा सवाल बन गया एंब निकल गया कितना में पंदरा में तो 100 में कितना पर्सेंटर निकालने के लिए 100 से गुणा करते हैं तो तीन पजहे पंदरा अब पंदुनि दस 20 बार में कितना लड जागा 20 परसेंट कितना ल्यों दूको बीस परसेंट जाएज ज़ाल के हैं this is no number को अगला कोस्छन करते हैं किसी संख्या के 50% को 75 में जोड़ा जाता है तो परिनाम वही संख्या होती है वह संख्या क्या है एक बार फीड़ से यदि किसी संख्या के 50% को 75 में जोड़ा जाता है तो परिनामी वही संख्या होता है तो वह संख्या क्या है यहीं संख्या के 50% को 75 में जोड़ाया तो वही संख्या हो जाता है किसी संख्या को 50% मतलब क्या हो जोड़ने पर ही संख्या हो जाता है किसी संख्या कर दिजिए किसि संख्या का आधा कर दिजिए आप संख्या क्या है हम लोगों पहले नमर ऊप्शन देखते हैं एक संख्या के आधामे के सख्या आधा में निगला इसे संख्या क्या क्या है पर नाम्य वही संख्या ऑगया अगया गी नहीं आगया समझ रहेया पात को की संक्या कि आधा में 75 प्योड दिया आता है तो परनामी वही संक्या आता है वह संह क्या है 0540 ही उनी कर गते हैं जसका आधा करके ॥ार्था नहीं कर जाएगा कौन सॉप्साराँ ढैंसर एक हो जाएं फ्रण रेकल पंचhon ढप कि तीन नमर्व उप्शन हम लोग चेक कर ले रहा है आपके संतुष्टी के लिए चार सो का आधा कि ये 200 255 जोड़े 255 जोड़े आगा वही संख्या कहां आया तो तीनों उप्शन में नहीं आगा एक ये संख्या आगा एक नमर्व उप्शन अब दस नमर्व कोशन है राज क तीनों संख्या में सबसे बड़ी संख्या क्या एक तम बहुतासान सवाल है चले लिखते तीन संख्या का अनुपात कितना दो अनुपात तीन अनुपात पाच है तीनों का योग कितना 275 है तीनों का योग 275 है तीन संख्या का अनुपात इतना दिया हुआ है दो तीन अब बोला तीनो संख्या का योग 275 है, मतलब यहीं तीनो संख्या का नमान 275 दिया हुआ, यह तीनो संख्या को जोड़िये तो 5, 3, 8, 2, 10, तीनो संख्या को जोड़े तो 10 हुआ, अनुपात 10 का ही नमान 275, कोई दिखा, कोई दिखा, नहीं, तो अनुपात 1 का मान क्या अनुपाथ एक कमान के आजागा 17.5 तो बोला उनमें से सबसे बड़ी संख्या कोन है अचा उनमें से सबसे बड़ी संख्या कोन है आप दाजिए उनमें से सबसे बड़ी संख्या कोन है दूए उनमें सबसे बड़ी संख्या कोन है दूए उनमें सबसे बड़ी संख्या कोन है सबसे बड़ी संख्या कौन सा हो जागा 117.5 हो जाएगा इंसर चलिए आज का हम लोग 10 महत्पून मेत का पिर भी सेर कोशन सोब कर चुके है आपका दस में से कितना नुबर आ पारा कोमेंट पॉक्शन जहुर दीजिएगा आपका कम से कम 10 में 8-9 तो आना है चाहिए लगए 10 कोशन हलका था असारा फिर भी सेर कोशन है दस में आपका कम से कम 9 तो फिक्स है 9-10 फिक्स है ठीक है आपका कितना आरा कोमेंट पॉक्शन जहुर दीजिएगा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सस्क्राइब कीजिएग अपने दोस्तों साथ ज्यादा ज्यादा शेर कीजिएगा मिलेंगे नेस्ट क्लास पता के लिए जय ही जय भारत